दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसका साइज़ है सोलह बाई चौबीस फीट। आप देख रहे होंगे, बहुत ही Low Budget house है, ज़्यादा चीज़ें मैंने डिज़ाइन नहीं की। अगर आप गांव या शहर कहीं पर भी बिलोंग करते हैं और आपके पास पैसा कम है, ज़्यादा चीज़ें नहीं डिज़ाइन कराना चाहते हैं, तो एक बेहतरीन सा लुक आपके सामने देखने को मिलता है। और ये सारी चीज़ें आपको प्रॉपर तरीके से यहाँ पर मिलेंगी और आप जब भी इसे बनवाएंगे तो आपका सबसे कम पैसा लगने वाला है, क्योंकि ज़्यादा चीज़ें मैंने नहीं डिज़ाइन की, बहुत ही सिंपल चीज़ें डिज़ाइन की। रेलिंग की बात करें तो वो भी आपकी बहुत ही सिंपल, मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। और अगर विंडो वगैरह जो भी मैंने यहाँ पर दिया है तो एक नॉर्मल चीज़ें ही बनाई हैं। तो इसी विषय में हम डिस्कस करेंगे, तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ पवन झाकड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल Small House Plan। अगर आपने अभी तक Small House Plan को सब्सक्राइब नहीं किया है, जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप देख सकें। और दोस्तों, मैं जैसे लगातार आपको बताता हूं कि मैंने एक पेड सर्विस स्टार्ट की है और उस पेड सर्विस में आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर आपको हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर मैं 50% पेमेंट एडवांस लेता हूं, लेकिन पेमेंट आप तभी करें जब आपकी हमसे बात हो जाए, अन्यथा आप अन्य व्यक्ति को पेमेंट बिल्कुल ना करें। तो जो आज का मॉडल है उसे हम डिस्कस कर लेते हैं और मैं लास्ट में इसका ये भी बताऊंगा कि आपको इस घर को बनवाने में कितना खर्च आएगा। तो आप बने रहें लास्ट तक। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इसके ग्राउंड फ्लोर की, तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है, आप देख पा रहे होंगे। और फ्रंट से अगर हम देख पा रहे होंगे तो ये पूरा इसका लुक आपको देखने को मिलता है, सिंपल सा। ये इसका मेन डोर है, ये विंडो है। और जैसे मेन डोर से आप एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आपको स्टेयर्स मिल जाती है गैलरी पे ही। जैसे आप अंदर से आएंगे और टर्न होकर फिर अंदर चले जाते हैं तो उसी के नीचे से आपका निकास तो लगभग आपको छः फीट का अप्रॉक्स में ये देना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप ढाई फीट का भी जीना देते हैं तो यह टोटल अगर छः फीट है तो नीचे से जो स्पेस यहाँ वाला रहेगा तो तीन से साढ़े तीन फीट आपका बना रहता रहता है, इससे आप निकल सके। इसी के नीचे आप अपनी गाड़ी वगैरह खड़ी कर सकते हैं, टू व्हीलर। और इसके बाद जस्ट बगल में आपको एक गेस्ट रूम मिल जाता है, आप देखने को मिल रहा होगा ये गेस्ट रूम है। और अगर जस्ट पीछे की बात करें तो इस कॉर्नर पर आपको एक बेडरूम मिलता है, जस्ट फ्रंट में आपको किचन मिलता है और साइड में लेट एंड बाथ मिल जाता है। तो 16 बाई 24 फीट में आपको दो बेडरूम, लेट बाथ और किचन और स्टेयर्स वगैरह सब कुछ देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही Low Budget house है। ज़्यादा चीज़ें मैंने इसीलिए यहाँ पर डिज़ाइन नहीं की हैं, जिससे आपको प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें समझ में आए और अपना घर बनवा सकें। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो फर्स्ट फ्लोर की बात करें, बिल्कुल सेम टू सेम वही चीज़ें हैं, कुछ भी चेंजमेंट नहीं किया है। वही बेडरूम दोनों, kitchen, latrine bath, stairs. Front के एलिवेशन की बात करें तो ढाई फीट का लगभग छज्जा, तीन ढाई से तीन फीट का, और रेलिंग सिंपल सी स्टील या आयरन की आप जो भी चाहें वो लगवा सकती है, आप पे डिपेंड करता है। और लास्ट फ्लोर पर कुछ भी डिज़ाइन नहीं किया, स्टेयर्स को ढक दिया है गुमटी बनाकर, और सारी चीज़ें वही रेलिंग वगैरह आप देख पा रहे होंगे प्रॉपर तरीके से, और कुछ भी मैंने डिज़ाइन यहाँ पर नहीं किया है।
तो ये 16 बाई 24 फीट का हाउस आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएँ। अब हम बात करते हैं इसका बजट कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, आपको कैसे पता चलेगा इस घर को बनवाने में कितना खर्च आएगा। तो इसके लिए दोस्तों मैंने एक एप्लीकेशन बनाया है, आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इसका नाम Small house plan है और उसे डाउनलोड करने का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है और मैं बता देता हूँ उसे यूज़ कैसे करना है।
एप्लीकेशन डाउनलोड करने के अपने मोबाइल फ़ोन पर आएंगे प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर जैसे ओपन करते हैं इसमें आपको सर्च करना होगा Small house plan. मैंने ऑलरेडी सर्च किया तो मेरा एप्लीकेशन थोड़ा नीचे अभी दोस्तों आ रहा है, स्टार्टिंग है, तो आप नीचे आएंगे, हमारा लोगो आप जानते हैं या जो ऑफिशियल लोगो है हमारा, वहाँ पर जैसे आप नीचे आते हैं तो आपको मिलेगा हमारा एप्लीकेशन। देखिए मैंने लिंक फिलहाल डिस्क्रिप्शन में दिया, डायरेक्टली आप लिंक के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारा एप्लीकेशन है, देखिएगा ये वाला लोगो है, इसे आप इंस्टॉल कर लें। मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डायरेक्टली आप प्ले स्टोर पर पहुँच जाएंगे। आप जैसे जैसे ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद आपका ये स्ट्रक्चर पूरा ओपन हो जाता है। ये देखिएगा ये सारे ऑप्शन आपको दिए हैं। ब्रिक कैलकुलेशन, घर में आपके कितनी ईंटें लगेंगी, प्लास्टर में कितना मटेरियल लगेगा वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। आपके कॉलम में कितना मटेरियल लगेगा, छत स्लैब में आपका कितना लगेगा, प्राइमर पुट्टी क्या लगेगा, बीम में क्या लगेगा, अलग अलग आप फाइंड आउट करके अलग अलग कैलकुलेशन कर सकते हैं। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूँ स्लैब का। अगर आपको घर में स्लैब बनवानी है, छत बनवानी है, तो आप मतलब टोटल पहले आप लेंथ फाइंड आउट कर लें अपने स्लैब की, कि सपोज that एक हज़ार स्क्वायर फीट एरिया है, लंबाई सपोज आपकी जो लेंथ है वो पचास फीट है और जो विड्थ है मान लो वो बीस फीट है स्लैब की, तो वो डाल दिए। स्लैब थिकनेस आप कितना दस इंची लेंटर डलवाना चाहते हैं स्लैब या बारह इंची जो भी। इसका मिक्सचर रेशियो आप कैलकुलेट कर लें, गिट्टी सीमेंट और मौरम का क्या रेशियो आप रखना चाहते हैं। एक बोरी अगर आप सीमेंट रखना चाहते हैं तो दो बोरी सीमेंट मौरम में पाँच बोरी ये वगैरह, वो भी आप जो देखते हैं। इसका डायमीटर ऑफ बार, तीन सूत का सरिया डालेंगे लेंटर में या स्लैब में या चार सूत का वो डालें। इसका डिस्टेंस बिटवीन बार, आप जो छत बनवा रहे हो उसमें जो सरिया पड़ेगा वो कितनी कितनी दूरी पर पड़ेगा वो डालना। मैंने छः इंच पर डाल दिया। कैलकुलेट पर क्लिक करेंगे तो ये सारी चीज़ें कैलकुलेट करते हैं। सीमेंट कितना लगेगा, सैंड कितना लगेगा, एग्रीगेट कितना लगेगा, स्टील कितना लगेगा। अगर आपको रेट फाइंड आउट करना है तो रेट पर क्लिक करेंगे। आपके यहाँ जो ईंटें ईंटों का इस समय चल रहा होगा प्राइस वो आपको डालना है, क्योंकि अलग-अलग जगह दोस्तों ईंट वगैरह अलग-अलग होती है तो प्राइस अलग-अलग होते हैं, तो मैंने इसलिए यहाँ पर फिक्स नहीं किया है। जो भी आपके यहाँ चल रहे हैं वो सब प्राइस डालेंगे तो ग्रांड टोटल यहाँ पर एस्टीमेट आपको दिखा देगा। तो ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यहाँ से आप पूरा घर का आपने एस्टीमेट फाइंड आउट कर सकते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा कि एप्लीकेशन कैसे यूज़ करना है, तो आप इस एप्लीकेशन को ज़रूर से डाउनलोड करके अपना कास्ट फाइंड आउट कर सकते हैं कि घर को बनवाने में कितना खर्च आएगा। और ये वीडियो कैसा लगा ये भी बताएं, साथ साथ कमेंट करके बताएं और आप हमें पेड सर्विस का इस्तेमाल ज़रूर करें जिससे आपको एक प्रॉपर तरीके से घर की प्लानिंग मिल सके। तो इस वीडियो को यहीं ब्रेक करेंगे। Thanks for watching.